Welcome to Chartered Vlogs. और आज एक बहुत ही एडवांस्ड और अनोखा प्रोडक्ट हम लेके आए हैं आपके लिए। ये है ROBOROCK S5 MAX। ये एक ROBOTVACCUM CLEANER है जो आपके घर में झाड़ू और पोछा, मतलब डस्टिंग और मॉपिंग, दोनों ही काम बड़े आसानी से ऑटोमेटिकली कर सकता है। ये काफ़ी रेवोल्यूशनरी प्रोडक्ट है जो कि आपके घर के काम को काफ़ी आसान बना सकता है। और क्योंकि अभी लॉकडाउन का टाइम चल रहा है तो डोमेस्टिक हेल्प भी अवेलेबल नहीं हो पाती है, उस केस में ये प्रोडक्ट आपके बहुत ही ज़्यादा काम में आने वाला है। ये है इसकी मेन यूनिट, एक ROBOTVACCUM CLEANER. ये इसका बॉक्स पैक है, इस तरह से कुछ आता है। ये है ROBOROCK का S5 MAX variant. ये इसका वॉल चार्जर है। ये मेन यूनिट है, ROBOROCK की ब्रांडिंग है। ऊपर सिर्फ दो ही बटन है, काफ़ी क्लीन लुक है इसका। एक पावर ऑन ऑफ बटन है और एक होम बटन है जिसके वेरियस फंक्शन हैं। अभी जैसा आप देख पा रहे हैं ये अपने आप अपने चार्जिंग स्टेशन की तरफ बढ़ रहा है। मैंने इसे पीछे हटाया था, चार्जिंग का चाइम भी सुनाई देता है। वैक्यूम की बात करें तो शुरू टॉप साइड से करते हैं। टॉप साइड में हमें यहाँ पर ROBOROCK की ब्रांडिंग दिखाई देती है। इसी ब्रांडिंग के नीचे अगर अपन देखें तो यहाँ पर हमें अंदर लाइडार सेंसर्स, जो लेज़र सेंसर है जिससे कि ये अपना आसपास के सराउंडिंग को स्कैन करता है, वो प्लेस किए गए हैं। कैमरे हैं यहाँ पर जिससे कि इसे चलने में और रूम को अच्छे से समझने में काफ़ी मदद मिलती है। उसी के बाद यहाँ पर एक लिड है, इस लिड को ओपन करते हैं तो यहाँ पर एक वाईफाई का इंडिकेटर है। ये इसका मेन डस्टबिन है जिसके अंदर ये सारी जो भी डस्ट है उसे कलेक्ट करेगा। इसे आप इस तरह से ओपन कर सकते हैं। यहाँ पर एक फिल्टर लगा हुआ है। मुझे इस VACCUMCLEANER को यूज़ करते हुए ऑलमोस्ट 6 मंथ्स हो चुके हैं, तो मैंने सोचा कि अब इस पर एक डिटेल्ड वीडियो बनाया जा सकता है क्योंकि मैं इसके लगभग सारे फीचर्स भी जान चुका हूँ। ये डस्टबिन है, इसके अंदर एक फ़िल्टर लगा हुआ है। ये फ़िल्टर वॉशेबल है और काफ़ी ज़्यादा डस्ट कलेक्ट करता है, तो इससे क्लीनिंग काफ़ी अच्छी तरीके से हो पाती है। सारा डस्ट, सारा जो भी डिब्री है वो इसके अंदर कलेक्ट हो जाती है और आप इसे डिस्कार्ड कर सकते हैं बाद में। ये डस्टबिन जो है ये वॉशेबल है, रीयूजेबल है, क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है। यहाँ पर पूरी सीलिंग दी हुई है ताकि कोई डस्ट का लीकेज ना हो।
और आगे बात करें तो ये एक छोटा सा ब्रश है क्लीनिंग के लिए, ये ऐसे डिटैचेबल है और अगर कुछ ब्रश में धागे या ऐसा कुछ फंस जाता है तो उसके लिए एक ये ब्लेड भी इसमें लगी हुई है और इस ब्रश की मदद से आप इसका जो फिल्टर है उसे भी साफ़ कर सकते हैं और छोटी मोटी सफाई भी इस ब्रश से आसानी से हो जाती है। इसकी प्लेसमेंट काफ़ी अच्छी है, इसे आप यहाँ नीटली स्टोर कर सकते हैं। सामने जो आपको एक ऑरेंज कलर का ब्रश दिखाई दे रहा है, वह ब्रश सारा जो डिबरी है नीचे उसे इकट्ठा करके और डस्टबिन में सेंड करता है। अब हम इस लिड को बंद कर देते हैं। इसके बाद सेकंड पार्ट है इसका वाटर टैंक। ये भी काफ़ी इनोवेटिव प्रोडक्ट है।
Switching to vacuum mode.
यहाँ से आप पानी फिल कर पाएंगे। ये इसकी ओपनिंग है। इसके अंदर भी एक फिल्टर दिया गया है ताकि इसमें कोई कचरा ना जा सके। रबड़ की सील है, काफ़ी सिक्योर रहती है। कुछ इंस्ट्रक्शंस हैं यहाँ पर। इसके अंदर पूरा पानी भर सकते हैं अपन। फिर इसको नीचे की तरफ देखें तो यहीं पे आपका मॉपिंग क्लॉथ इंस्टॉल होता है। मॉपिंग क्लॉथ की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, माइक्रोफाइबर का बना हुआ है, काफ़ी अच्छी डर्ट पिकअप करता है और ये वॉशेबल है। आप इसे कितनी भी बार यूज़ करके वॉश कर सकते हैं जब तक इसकी क्वालिटी डिटीरियोरेट ना हो जाए। ये काफ़ी अच्छा वेलक्रो से सिक्योर रहता है यहाँ पर, तो कोई इशू नहीं आता और ये काफ़ी अच्छी क्वालिटी का बना हुआ है। इसे आप इस तरह से वेलक्रो से पेस्ट कर सकते हैं। यहाँ पर ये ईजीली अटैच हो जाता है और फिर आप इसे यूज़ कर सकते हैं। जैसे ही हम इस मॉप ब्रैकेट को हटाते हैं, कुछ इस तरीके से इसके यहाँ पर साइड में पुल टैब्स हैं, इनको आप पुश कीजिए और ये हट जाता है। इसे हटाने के बाद अगर आप सिर्फ वाटर टैंक इंस्टॉल करेंगे, जैसे मैं ये वाटर टैंक इंस्टॉल करूँगा तो ये वैक्यूम ओनली मोड में शिफ्ट हो जाएगा। उस टाइम ये मॉपिंग नहीं करेगा, सिर्फ वैक्यूमिंग करेगा, सिर्फ डर्ट पिकअप करेगा। अब हम इसका डस्टबिन वापस इंस्टॉल कर देते हैं। बहुत ही सिंपल है डस्टबिन को इंस्टॉल करना भी, सिर्फ आपको यहाँ पे इसे रखना है, पुश करना है, आपको मैसेज भी आ जाएगा डस्टबिन इंस्टॉल हो गया है।
Dustbin installed.
इस तरीके से लिड वापस क्लोज हो जाता है। ये इसका मॉपिंग ब्रैकेट है। जब तक ये ब्रैकेट बाहर रहेगा तब तक ये मॉपिंग नहीं करेगा, सिर्फ एक वैक्यूम की तरह काम करेगा। चलिए अब इस मॉपिंग ब्रैकेट को भी वापस इंस्टॉल कर देते हैं। ये सिर्फ नीचे इसी तरह से स्लाइड हो जाता है और Lock हो जाता है
Mop ready. Ensure mopping cloth is installed.
और ऐसा आपको एक ऑडिबल मैसेज भी सुनाई देता है, मॉपिंग क्लॉथ इंस्टॉल हो चुका है। अब इसके फिजिकल ओवरव्यू की बात करें तो बैक साइड में हमें सिर्फ वाटर टैंक मिलता है और कुछ एयर वेंट्स है और एक स्पीकर का प्लेसमेंट है इस तरफ। इस तरफ अगर अपन आगे देखें तो यहाँ पर जैसे कि मैंने पहले बताया था आपको बटन है, तो सामने आपको इसकी चार्जिंग ब्रिक दिख रही है। अब मैं अगर इसको पीछे लाता हूँ तो यहाँ पर इसके काफ़ी सारे सेंसर्स हैं, उनकी प्लेसमेंट मैं आपको बताता हूँ। जैसे मैं एक बार इसका वाटर टैंक रिमूव कर देता हूँ ताकि पानी का स्पिलेज ना हो।
Mop bracket removed. Switching to vacuum mode.
अब जैसा कि आप देख पा रहे हैं, इसमें ये इसका बैक साइड है। यहाँ पर हमें टॉप में एक वॉल सेंसर मिलता है। उसके अलावा अगर हम नीचे की तरफ की बात करें तो नीचे की तरफ हमें कुछ इंफॉर्मेशन, इसके मेन व्हील्स, मेन ब्रश और काफ़ी सारे सेंसर्स दिए गए हैं। इसमें हमें 1, 2, 3 और 4 क्लिफ सेंसर मिलते हैं। अगर आप इसे किसी एलिवेटेड सरफेस पे जैसे टेबल या किसी ऐसी चीज़ पे चलाना चाहते हैं तो भी आप चला सकते हैं। क्लिफ सेंसर्स की मदद से ये नीचे नहीं गिरेगा और टेबल के ऊपर ही बना रहेगा। ये है इसके दो चार्जिंग कॉन्टैक्ट्स। ये इस चार्जिंग पैड पर ऑटोमेटिकली जाके अटैच हो जाता है। आगे बात करें तो ये है इसका मेन ब्रश जो कि सारी डर्ट पिकअप करता है। ये इसके मेन टायर्स हैं, इन्हीं के अंदर मोटर्स इंस्टॉल्ड है। इसके अंदर हमें एक लिथियम आयन की बैटरी मिलती है जिसका कैपेसिटी है 5200 mAh की, 14.4 वोल्ट्स की। इस यूनिट का अप्रॉक्सीमेट वेट है 3.5 kg। ये वाईफाई 2.4 गीगाहर्ट्ज़ बैंड पर वर्क करता है और इसकी जो ऐप है ROBOROCK होम, उसके थ्रू आप इसे कनेक्ट कर सकते हैं और उस ऐप में काफ़ी सारे फीचर्स हैं जिन्हें कि मैं आगे एक्सप्लेन करने वाला हूँ। इसका चार्जिंग टाइम भी काफ़ी अच्छा दिया गया है और इसमें एक फ़ीचर ये है कि अगर आपका घर बड़ा है और बैटरी अगर डिस्चार्ज होने लगती है पूरा घर कंप्लीट क्लीन होने से पहले, तो ये ऑटोमेटिकली वापस डॉक पर जाकर चार्ज होगा और जितना एरिया इसको कवर करना है उतनी बैटरी वापस चार्ज करके ये ऑटोमेटिकली उसी पोजीशन पे चला जाएगा जहाँ से इसने क्लीनिंग स्टॉप करी थी। यहाँ से हम इसका मेन ब्रश रिमूव कर सकते हैं और उसे साफ़ कर सकते हैं। जैसे देख रहे हैं आप, अभी कुछ कचरा लगा हुआ है इसमें क्योंकि मैं इसे काफ़ी दिनों से यूज़ कर रहा हूँ। ये इसका ब्रश है, इसे वापस सीधा कर देते हैं। आगे यहाँ पर हमें कुछ स्प्रिंग मैकेनिज्म भी है ताकि अगर ये किसी दीवार को हिट करता है तो उसे कोई ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं होता। ये देख सकते हैं आप, ये स्प्रिंग मैकेनिज्म दिया गया है। अब जैसे ही मैं होम बटन प्रेस करूँगा, मैं एक बार मॉप ब्रैकेट लगा देता हूँ वापस से। ये मैंने Mop bracket लगा दिया।
Mop roll ready. Ensure mopping block is installed.
अब मैं जैसे ही इसका होम बटन प्रेस करूँगा
Going back to the dock.
तो इसमें मैसेज आएगा going back to the dock. देख पा रहे हैं आप, अब ये ऑन हो गया है।
Positioning.
Please wait.
क्योंकि मैंने इसके अंदर अपने घर का मैप फीड कर रखा है तो ये अपनी पोजीशन फाइंड आउट कर लेता है खुद से, और जैसे इसको पता पड़ता है कि इसकी पोजीशन क्या है, ये डॉक पे जो इसका चार्जिंग स्टेशन है वहाँ पे रिटर्न की प्रोसेस स्टार्ट कर देता है। ये देखिए, इसने घूमा और अभी ये ऑटोमेटिकली अपने डॉक पे चला जाएगा। ये देखिए, डॉक पे जाएगा और स्टॉप हो गया और चार्जिंग का टाइम आ गया।
Charging.
अब इसको अगर मुझे रूम क्लीन करवाना है तो मुझे ऐप में जो मैंने रूम्स अपने बना रखे हैं उनकी मदद से कोई भी एक रूम सेलेक्ट कर सकता हूँ, या सारे रूम सेलेक्ट कर सकता हूँ, या पूरा घर सेलेक्ट कर सकता हूँ, तो वो क्लीनिंग स्टार्ट कर देगा। अभी जैसे ही मैं अगर इसमें पावर ऑन ऑफ का बटन दबाऊंगा, क्लीनिंग प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। ये देख लीजिए,
Starting to clean. Make sure water tank is properly filled.
starting to clean. Water tank के अंदर पानी मैंने ऑलरेडी भरा हुआ है। आप इसकी नॉइज सुन सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा नहीं है बट सुनाई देती है इतनी है। ये देखिए, इस तरीके से क्लीनिंग स्टार्ट कर देता है। ये आप देख पा रहे हैं, कोई ऑब्स्टेकल आता है तो उससे साइड में से निकल जाता है ये। जैसे ये अभी डोर हैंडल है तो इसको इसने प्रॉपरली अवॉइड कर दिया। सामने का ऑब्स्टेकल आएगा तो अपने डायरेक्शन चेंज कर लेता है। इसका एक ड्रॉबैक ये है क्योंकि इसकी शेप राउंड है तो ये कॉर्नर्स में इतना अच्छे से क्लीन नहीं कर पाता है। फ्लैट सर्फेसेस और वाइड ओपन एरियाज में ये काफ़ी अच्छे से वर्क करता है। ये देखिए, जहाँ पे भी ओपन एरिया है वहाँ पे क्लीनिंग प्रॉपरली कर पाएगा। जैसे ही कोई ऑब्स्टेकल आता है तो ये वापस रिटर्न हो जाता है। ये देखिए, जैसे ही डोर मिला इसे ये रिटर्न हो गया, वॉल के पास से भी रिटर्न हो गया। अब ये सीधा चलेगा। इसने अपना मैप फिक्स कर रखा है, उस मैप के अकॉर्डिंग ही ये वर्क करता है। ये देखिए, यहाँ गया और हिट होने से पहले रिटर्न हो गया। अब ये साइड कवर करेगा, फिर मैप के अकॉर्डिंग टर्न करता रहेगा। ये देखिए, जिस जगह जिस पोजीशन पे ये नहीं जा सकता है वहाँ पर ऑटोमेटिकली रिटर्न हो जाता है। ऐसी प्लेसेस जहाँ पे आदमी को पहुँचने में थोड़ा दिक्कत आती है वहाँ पे ये रोबोट काफ़ी अच्छे से वर्क कर पाता है, क्योंकि इसका साइज़ काफ़ी कॉम्पैक्ट है और इसकी वैक्यूम की जो सक्शन है वो भी काफ़ी अच्छी है। एक बात और है, ये एक स्मार्ट वैक्यूम है तो उसे ये पता चल जाता है कि ये कौन सी सरफेस पे काम कर रहा है। जैसे ही ये हार्ड सरफेस से किसी कारपेट के ऊपर शिफ्ट करता है तो ये ऑटोमेटिकली अपने वैक्यूम की जो सक्शन पावर है उसे बढ़ा देता है और मॉप ब्रैकेट को डिसेबल कर देता है ताकि कारपेट आपका गीला ना हो और उसकी क्लीनिंग प्रॉपरली हो पाए। इसका हेयर पिकअप और डर्ट पिकअप काफ़ी अच्छा है। ये देखिए कैसे ये ऑटोमेटिकली अपने अकॉर्डिंगली जगह बनाते हुए रूम को पूरा क्लीन कर रहा है, ये देखिए। और साथ ही साथ में ये मॉपिंग भी कर रहा है, ये आप देख सकते हैं मॉपिंग इसकी बिल्कुल प्रॉपरली ये सारी क्लीनिंग कर देता है। ये देखिए, ये ऑटोमेटिकली सारा एरिया कवर करेगा, जहाँ जहाँ पे भी ये पहुँच पाएगा वो एरिया ये कवर कर लेता है। तो आपको सिर्फ एक बटन दबाना है और निश्चिंत हो जाना है, ये पूरा आपका घर अच्छे से साफ कर देगा। सिर्फ एक बात का ध्यान रखना है कि इसके पाथ में ऑब्स्टिकल कम से कम होने चाहिए ताकि आपका ज़्यादा से ज़्यादा एरिया क्लीन हो सके। ये देखिए, कुछ इस तरीके से ये अपनी स्पीड मेंटेन करते हुए, स्पीड भी इसकी वेरिएबल रहती है, जहाँ इसको धीरे चलना होता है ये धीरे चलता है और फ्लैट सरफेस मिलते ही इसकी स्पीड तेज़ हो जाती है, तो वहाँ ये फास्ट क्लीनिंग भी कर देता है। मेरे घर का एरिया अराउंड क्लीनिंग एरिया जो है वो पड़ता है लगभग कारपेट एरिया जिसे ये क्लीन करता है वो है approx 500 to 600 square feet, depending कि मैं कौन सी चीज़ें हटाता हूँ कौन सी चीज़ें नहीं हटाता हूँ फॉर the time being. तो उसके अकॉर्डिंग ये 45 मिनट्स में पूरा मेरा घर क्लीन कर देता है। ये आप देख पा रहे हैं इसका लेज़र सेंसर, ये देखिए ब्लिंक करता हुआ दिख रहा है, उससे ये अपने रूट की मैपिंग करता है। अभी देखिए इसको पूरा ये मॉपिंग यहाँ पे इसके मैप के अकॉर्डिंग मॉपिंग कर रहा है, ये आप देख सकते हैं। इस तरह से इसका मॉपिंग ये अपने आप करता रहता है। मुझे कुछ भी अटेंड करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ ऐसी स्पेस का ध्यान रखना होता है जहाँ पर इसके फंसने के चांसेस हैं, कोई टाइट स्पेसेस होती है वहाँ पर थोड़ा सा आपको इसको ऑब्जर्व करना रहेगा, बाकी कोई ऑब्जर्वेशन की जरूरत नहीं है। ये ऑटोमेटिकली अपना सारा काम कर देगा। ये आप पानी देख सकते हैं यहाँ पे हल्का हल्का, क्योंकि इसने यहाँ पे मॉपिंग करी है तो वो सरफेस बिल्कुल क्लीन हो गई है। अब मैं इसे पॉज करता हूँ तो सिर्फ मुझे ये बटन दबाना है और ये पॉज हो जाएगा। अब मैं आपको एक बार इतने से एरिया में डस्टबिन ओपन करके दिखाता हूँ कि इसने कितनी डस्ट कलेक्ट करी है।
Dustbin removed.
ये देखिए, ये आप देख पा रहे हैं डस्टबिन पूरा खाली था और इसने इतनी डस्ट ऑलरेडी एक्वायर कर ली। क्योंकि ये वैक्यूम पे काम करता है और इसमें फिल्टर भी हैं। ये देखिए आप डस्ट देख पा रहे हैं, इतने से एरिया में इसने इतना डस्ट पिकअप कर लिया। तो इसका डस्ट पिकअप काफ़ी अच्छा है।
Dustbin installed.
और ये एक बहुत ही काम का प्रोडक्ट है। तो आगे मैं इससे क्लीनिंग जारी रखता हूँ, और आप अगर इसी से जुड़े और वीडियोस देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, ताकि मैं ऐसे ही वीडियो आपके लिए और लाता रहूँ। Thank you.